हेलो दोस्तो आज एक नए अपडेट निकल किया रही है आई उसके बारे में जानते हैं इंडिया टू इन्वेस्ट थाउजन क्रोर रुपीज ओन देवलेप्मेंट ओफ क्रेट निकोबार आइलेंड आए जानते हैं रिसेंटली यह जो डेवलेप्मेंट हुई है फाइनली हमें यहां इतना पैसा खर्च करना पड़ रहा है यह भी जाना है दोस्तो एन्वार्मेंट मिनिस्ट्री जो है हमारे देश की 16,610 हेक्टेर का यह जो प्रोजेक्ट है एक्सेप्टेंस दे दिया है इसकी कोस्ट लगबग आएगी 75,000 क्रोड इसके कंस्ट्रक्शन में अब आईए जानते हैं कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि 75,000 क्रोड रुपीज यहां पे खर्च हो रहे हैं आखिर हम बना क्या रहे हैं इसमें जो है ग्रेट निकोबार आईलेंड पे एक Greenfield International Airport बनाए जाएगा एक International Container Terminal बनाए जाएगा और एक Towns भी बनाए जाएगी महाँ पे प्रोजेशन को सस्टेन करने के लिए और इतना ही नहीं दोस्तों एक पावर प्लांट भी यहां पर बना जाएगा ताकि यहां कि एनर्जी रिलेटड जो रेक्वाइर्मेंट्स हो पूरी हो सके तो दोस्तों इससे होगा क्या कि पूरे ग्रेट निकोबार आईलेंड का जो कंप्लीटली जो अभी जोग्राफिक वो पूरी तर ऐसे चेंज हो जाएगी और एक नया और बहतर और डवलप हमें ग्रेट निकोबार आईलेंड दिखेगा चलिए दोस्तों अंडवान निकोबार की ये जो आईलेंड है इसके स्ट्रेटिक इमपोटेंस को हम जान लेते हैं तो दोस्तों इसकी लोकेशन जो है इंडियन ओशियन रीजिन में बहुत इंपोटेंट है और ये अंडवान और निकोबार आईलेंड गृूप्स का की नाइस से लिए इसलिए भी काफ इम्पोर Stretch ho aquell हो दोस्तों यहां पर यह है कि यहां पर जो कंटेनर टेमिनल बनाए जाएगा यहां पे दीप सी पोर्ट बन सकेगा तो देखे इंडिया में कोईबीग सी पोर्ट नहीं है इसकी वैसे हमें क्या पढ़ता है क्या तो हमको जो अपने बड़े शिप्स होते हैं जो over 40,000 ton के cargo को को carry करते हैं उनको या तो हमें colombo port पे dog कर Krv diary पड़ता है या फिर हमें इसको Malaysia के port पर पर Singapore में dog कराना पड़ता है और महां से होता है छोटे शिप्स जा करके वह cargo इंडिया में वापिस आते हैं यानि कि डीप सी पोर्ट की इंडिया में बहुत ज़्यादा कमी है इस कमी को यह ग्रेट निगोबार आइलेंड कम्प्रीट कर सकता है इसकी वज़े से हम अपने सभी कार्गो को कहीं और ना ले जाकर के यहीं पर डोग कर सकते हैं और दूसरा यह चिन नहीं और कोलकाता पोर्ट से बहुत नज़ती है तो यहां इस वज़े से भी इंपोर्टेंड हो जाता है और देखे दोस्तों स्ट्रेटिकली अगर हम बात करें तो यह आइलेंड इंडिया का अंसिंग केबल एरक्राफ्ट केरियर के रूप में काम कर सकता है क्यों अगर इनको डवलप कर लिया जाए तो इंडिया की जो पोजिशन है और जो इंफ्लूएंस है इंडिया का वो पूरे इंडिया उस इन रिजन में इंक्रीज हो जाएगा तो हमारी गोवर्मेंट जो है आपको पता ही है थोड़ा सुस्त काम करते हैं लेकिन अट लास्ट इन्हों ने इसको एप्रूव कर ही दिया है और अब इस आइलेंड के डेवलेप्मेंट और कंस्रक्शन पर ध्यान दिया जाएगा ताकि इंडियन एकोनोमी में कोंट्रिब बारे में तो जो पूरा कंस्ट्रक्शन किया जाएगा इस आइलेंड की साउथन पॉइंट पर किया जाएगा और इसके होने से होगा क्या कि जो करेंट जो पॉबलेशन आइलेंड की वो लगबग साड़े आठ हजार के आसपास है जिसमें कुछ ट्राइबल पॉबलेशन ह और कुछ आर्मी, एरफोर्स, नेवी इन सब की पॉपॉलेशन है यहां पर एक इंपोर्टेंट नेवल स्टेशन भी मुझूद है जिसको हम आई एनस बाज की नाम से जानते हैं तो इसमें क्या यह जाएगा कि जो आइलेंड का नोर्थ पार्ट है वो अन्डिस्टरब्ड रहेगा यानि कि वहाँ पर जो पेड़ पूदे हैं वो डिस्टरब नहीं होंगी लेकिन जो इसका मेली साउथ वाला हिस्सा है वहीं पर यह सब किया जाएगा और दोस्तों इसके होने के बाद यानि कि जब यह डवलप्मेंट हो जाएगा एक अंदाज है लगाया जा रहा कि जो इंटरनेशनल सीप्स हैं जो भी शिपमेंट्स जा रही होंगे वे यहाँ पर भी डोप करेंगे और इससे टेक्स कलेक्शन होगा तो हमारा रेविन्यू भी यहाँ पर जनरेट होगा तो दोस्तों इसके बारे में कुछ एनवार्मेंटल कंसर्स भी जताए गई हैं इ क्योंकि एक लोंग टर्म में डिजास्टर सावित होगा इस आइलेंड के लिए तो दोस्तों यह थे कुछ फैक्ट्स इस आइलेंड के बारे में जो न्यू डवलेप्मेंट निकल के आया है तो थैंक्यू फोर वचिंग दी वीडियो और प्लीज सब्स्क्राइब दी चैनल झाल